दोस्तों, जब से मोबाइल आया है तब से हम अपने जो मोबाइल कॉन्टैक्ट्स है याद रखना भूल ही गए हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों, आपका मोबाइल कहीं गुम जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है, पानी में गिर जाता है, यहाँ तक कि आप मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट करते हो, आप भूल जाते हो आपके कॉन्टैक्ट्स का बैकअप लेना। सो इसमें आपके इम्पोर्टेंट कॉन्टैक्ट्स होते हैं जैसे कि फैमिली, फ्रेंड, कलीग, यहाँ तक कि आपके इम्पोर्टेंट क्लाइंट्स के। सो आपको नंबर नहीं मिलते हैं तो आप परेशान होते हैं ये नंबर कहाँ से निकालें। सो आज मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, जो आपके कॉन्टैक्ट्स है वो google drive में कैसे Save करते हैं बहुत सिंपल तरीके से। सो पहले क्या होता था दोस्तों, हम अपने जो कॉन्टैक्ट्स है वो डायरी पे लिखते थे, कहीं कबर्ड में, अलमारी में या फिर ड्रॉ में रखते थे। फिर जब हमें नंबर नहीं मिल रहा या खो गया हो तो हम वहाँ से डायरी में देख के नोट कर लेते थे। सो दोस्तों बताने वाला हूं कि आपके जो कॉन्टैक्ट्स है, IMPORTANT CONTACTS है, वो google drive में कैसे Save करें। कई बार क्या होता है दोस्तों, आप अपना मोबाइल भूल जाते हो, कहीं छोड़ जाते हो, आपको एक इम्पोर्टेंट कॉल करना होता है तो आपको नंबर याद नहीं रहता, तो आप क्या करोगे, सिंपली दूसरे मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में लॉगिन होकर google drive से वो नंबर निकाल सकते हो। चलिए दोस्तों चलते हैं video की तरफ। और इससे पहले दोस्तों हमेशा की तरह मेरा नाम है इरफान और आप देख रहे हैं yellowcreation। चलिए दोस्तों पहले हमको जाना है google प्ले स्टोर में और वहां से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, एक छोटी सी एप्लीकेशन। सो मैं यहाँ पे google प्ले स्टोर में आ चुका हूँ और मैं यहाँ पे टाइप करूँगा कॉन्टैक्ट्स। यहाँ पे कॉन्टैक्ट टाइप करने के बाद मैं सर्च करूँगा। हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है कॉन्टैक्ट की, जो कि ये जो एप्लीकेशन है वो google की है। देखिए दोस्तों यहाँ पे ओपन बता रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है। तो चलिए सिंपली उसके रेटिंग्स देखते हैं। 4.3 की रेटिंग है और यहाँ पे 500 मिलियन प्लस लोगों ने उसे डाउनलोड किया है। चलिए दोस्तों सिंपली उसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में इस तरह का इंटरफेस आएगा। इंटरफेस आने के बाद में आपको अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद में और एक बार अलाउ। सो यहाँ पे देखिए इंटरफेस, इंटरफेस आने के बाद में यहाँ पे बता रहा है स्विच अकाउंट। सो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक स्विच अकाउंट बना रखा है। सो मैं यहाँ पे सिंपली यहाँ पे प्लस साइन पे क्रिएट करूँगा, दबाऊँगा। दबाने के बाद में यहाँ से आप चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं मेनू पे क्लिक करता हूँ। मेनू पे क्लिक करने के बाद में मुझे यहाँ पे सेटिंग पे आना है। सेटिंग पे आने के बाद में यहाँ सिंपली आप नीचे आप देख सकते हो मैनेज कॉन्टैक्ट में।
और यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है दोस्तों। एक्सपोर्ट में क्लिक करने के बाद में जो अकाउंट से आप लॉगिन हुए हो और आप चाहते हो कि आपके जो कॉन्टैक्ट्स है वो किस में सेव हो जाएं, तो सिंपली उसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में export to V C file है, सो इसे करना है दोस्तों। करने के बाद में ये एक्सपोर्ट होना शुरू कर दिया। सो यहाँ पे आप नाम भी लिख सकते हो कॉन्टैक्ट्स या फिर कुछ भी। सो मैं कॉन्टैक्ट वन, सो यहाँ पे मैं सेव करता हूँ दोस्तों। सेव करने के बाद में देखिए contacts will be export shortly. So नीचे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों दिखा रहा है, यहाँ पे देखिए दिखा रहा है contacts finish exporting contact one V F C. देखिए यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे। सो दिखाने के बाद सिंपली क्लोज़ करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों इस तरह से आप अपने जो कॉन्टैक्ट्स है उसे आसानी से Google Drive में सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद में दोस्तों जब आप नया कॉन्टैक्ट सेव करोगे तो सिंपली आपको जाना है डायल पैड पर। चलिए दोस्तों, अगर आपको नया कॉन्टैक्ट सेव करना है तो आपको जाना है डायल पैड पे। डायल पैड पे जाने के बाद में यहाँ पे आप अपना जो फ्रेंड का, फैमिली, कलीग या फिर क्लाइंट का नंबर सेव करना है। सेव करने के बाद में यहाँ पे क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट्स में जाना है। कॉन्टैक्ट में जाने के बाद में यहाँ पे मैं कुछ भी नाम लिख देता हूँ, यहाँ पे कुछ भी नाम लिख देता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे आप सेव करोगे सिंपली सेव टू google. देखिए यहाँ पे बता रहा है कौन सा email, Gmail, M I account, Google या फिर कोई और। सो मुझे यहाँ पे सेव करना है कॉन्टैक्ट नंबर। सो मुझे यहाँ पे क्लिक राइट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में देखिए कॉन्टैक्ट सेव हो चुका है। आसानी से आप जब चाहे वो कॉन्टैक्ट निकाल सकते हो google प्ले स्टोर से। सपोज आप अगर, अगर मोबाइल भूल गए हो, आपको किसी फ़ोन करना है, कांटेक्ट करना है, आपके पास नंबर नहीं है, आप सिंपली अपने दूसरे मोबाइल से कंप्यूटर लैपटॉप में लॉगिन होकर Google Drive से वहां से आप कांटेक्ट को निकाल सकते हो। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।